असलाम आलेकुम, आज हम बनाएंगे मलाई चिकन तिक का बिर्यानी, ये एक तरह की मलाई तिक का बिर्यानी है, सेम इंग्रिडियन से आप मटन की बिर्यानी भी बना सकते हैं, बहुती तेस्टी और डिलिशस बनती है, आप इसे ज़रू ट्राइ कीजेगा, मैंने यहाँ पर सारे 700 ग्राम चिकन पीसेस लिए है, अच्चे से क्लीन और वाश करके लिजे, अराउंड 3 कप्स है, 12 तो 13 चिकन पीसेस है, मीडियम साइज, सबसे पहले हम मैरिनिशन पेस्ट बना के लेंगे, एक बाउन लीजे, 5 तीबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डालिए, अध साजी मलाई डालिए, जो अमुल की मिलती है, आप वो भी यूज कर सकते है, अधर्वाइस जो मलाई उपर आती है, दूद पर उसे निकालिए, थुड़ा ठंडा कीजे, और फिर यूज कीजे, अच्चे से उसको मिक्स कीजे, अभी हम इसमें 1 टी स्पून ब्लैक पेपर प दालिए, वन टीब स्पूर फाइनली ग्रेटेड कैशु नर्स, काजु को बारिक खीस के डालिए, मिक्स इट वेल, होल ड्राइ स्पाइस डालेंगी, एक साबुद डालचिनी, एक साबुद जावितरी का फूल डाले, तीन साबुद हरी इलाइची, दस दाने साबुद काल मिर्च और दो लॉंग, एक साबुद बड़ी इलाइची, हाफ टीस्पून शाही जीरा, वन टीस्पून साबुद जीरा, एक बेई लीफ डालिए, अच्छे से मिक्स कीजिए, अभी हम इसमें डालेंगी, हाफ टीस्पून चाट मसाला पाउडर, वन टीस्पून सॉल्ट, नमक, वन टीबल स्पून ओल, तेल डालिए, वन टीबल स्पून फ्रेश लेमन जूस, निम्बू का रस, अच्छे से सारे इंग्रिटियन्स मिक्स करके लीजे, स्पून से, एक एक करके सारे चिकन पीसे आप इसमें डालिए, मिक्स ट्वल नाइसली विद हैं, हाथ से उसक कफ फ्राइड ओनियन, बिरिस्ता डालिए, एक बर वापस से मिक्स करके लीजे, इसको कवर करके हम मैरिनेट करने के लिए रखेंगे, रेफ्रिजरेटर में, होल नाइट और वन डे के लिए, त्री कप्स बासबती राइस लिए है, एक घंटा हमें पानी में बिगो के रख जीरा, 10-12 होल, साबुत काली मिर्च डाले, दो लॉंग डालिए, चार साबुत हरी इलाइची डाले, एक बड़े इलाइची, वन पीस मेस फ्लार, चावितरी का फूल, एक तेज़ पता, त्री पीस डाले, पुलाव पात के, 60 स्पून सॉल्ट नमक डाले, 1 टेबल स्पून ओल, तेल भी डाले, वाटर पॉट रेड़ी है, जब भी आपको चावल बॉयल करने है, तब भी आप गैस को अन कीजिएगा, मैरिनेटेद चिकन बाहर निकाल के ले लीजिए, 15 मिनिट्स पहले, फ्राइ करने के पहले, एक बार वापस से, उसको हाथ से, मिक्स करके लीजि एक एक चिकन पीसेस को निकाल लिए और फ्राइ करने के लिए फ्राइंग पैन में डालती जाएए, उसका मैरिनेट किया हुआ एक्स्टरा मसाला पेस्ट अब नहीं डालेंगे, उनले चिकन पीसेस ही डाले, ये देखिए अपना जो ग्रेवी पेस्ट है, मसाला पेस्ट उ Open and check it. ये देखिए कितने अच्छे से moisture release हुआ है. वापस से हम chicken pieces को turn करेंगे. Again cover and cook for 10 minutes. वापस से open कीजे और उसको turn कीजे. अगर उसमें पानी हो तो उसको openly ऐसे ही absorb होने दीजे. Total हमें 15 to 20 minutes उसको cook करके लेना है. Water absorb हो चुका है अब gas को कर दीजे, बंद. थोड़ा सा ताजा पुदीना उपर से स्प्रिंकल कीजे. चिकन मलाई तिक का इस ready now. इसको अब साइड में रखे. लेवरिंग करने के पहले वन कप हरा धन्या और पुदीना चॉप करके साइड में रेडी रखे. सबसे पहले हम gravy ready करेंगे. एक कड़ाई लीजे, गैस को रखे medium flame पर. 2 टीबर स्पून ओइल डालिए. तेल गरम होने पर हम उसमें gravy paste डालेंगे. जो हमने marinated masala paste रखे थे, वो डालेंगे. हमें इसे भूनना है अच्चे से. अराउंड 15 मिनिट आप उसको अच्चे से roast करके ले. फर्स्ट 5 मिनिट लेटर, देखे, और रिलीस हो गया है. नाउं हम इसमें half cup पानी add करेंगे. और उसको 10 मिनिट के लिए continuously roast करेंगे, भूढेंगे. ये देखे, after 15 मिनिट लेटर, this is the right consistency. बहुत अच्चे से भून कर ready हो चुका है अपना masala. अभी हम इसमें one cup पानी add करेंगे, gravy के लिए. अच्चे से mix कीजे और boil आने तक wait करें. boil आ गया है, अब gas को करेंगे low flame पर. सारे fried chicken तिका pieces आप gravy में add करेंगे, उसके सारे oils और मसाली के साथ. एक बार अच्चे से mix कीजे. हर धनिया और पूर्दीना थुड़ा सा उपर से स्प्रिंकल कीजे. कवर करके उसको 5 मिनिट्स के लिए low flame पर cook कीजे. After 5 मिनिट्स लेटर, open and check it. Close flame, gas बन कर दीजे. बहुती भैतरीन सी gravy ready है, इसको side में रखे. High flame पर पानी boil करने के लिए रख दीजे. पानी में boil आ गया है. सोक किये हुए, भीगोए हुए, बासमत्री rice हम पानी में डालेंगे. और उसको 75% तक ही हमें cook करना है. Rice 75% तक boil हो चुके हैं. अब हम सारा पानी drain करेंगे. चांद कर लीजे चाओ लोगो. Boiled rice are ready now. इनको भी side में रखे. एक small pot लीजे. उसमें घी और oil tempering करने के लिए बाग में हमें use करना है. तो low flame पर उनको गरह होने के लिए रख दीजे. एक small bowl में 2-3 tablespoon milk डालें. रूम temperature पर होना चाहिए. उसमें 1 foot teaspoon kevra essence डालें. mix करके side में रखे. चलिए हम layering करते हैं. एक बड़ा pot लीजे. जिसमें हम बिरियानी की layers लगाएंगे. pot को थुरा सा oil डल कर base में grease करके ले. इस तरह से. अभी हम उसके उपर foil paper लगाएंगे. नीचे base पर. जिससे की बिरियानी नीचे बिलकुल भी जलेगी नहीं. round shape में tomato slices कट करके लीजे. और नीचे base में लगाएंगे. मैंने one tomato यूज किया है. half quantity ball rice को नीचे spread करके लीजे. इस तरह से उसके layer बना कर ले लीजे. हरा धनिया उपर से थुरा सा sprinkle कीजे. थुरा सा pudina भी sprinkle करिए. और हमने जो kevra milk essence वाला milk बनाए हैं. वो थुरा सा डल ये. अब हम उसमें चिकन वाली gravy के layer लगाएंगे. थुरा सा fried onion विरिस्ता उपर से sprinkle करिए. और साथ में हरा धनिया और पुदीना भी sprinkle करे. उपर sprinkle कीजे boil rice. उपर से विरिस्ता sprinkle कीजे. हरा धनिया पुदीना भी sprinkle करे. थुरा केवड़ा essence उपर से डाले. सारे बचे हुए remaining boil rice सब डाले. वापस से fried onion विरिस्ता उपर से sprinkle करे. हरा धनिया और पुदीना भी डाले. बचे हुआ सारा milk हम इसमें डालेंगे. हमने गरम करने रखे थे घी और oil को वो हम इस पर अभी spread करेंगे. इस तरह से hot oil उपर से spread कीचे. कवर कीचे और medium high flame पर 5 minutes के लिए हमें उसको cook करना है सबसे पहले. After 5 minutes later, gas को रखे low flame पर 20-25 minutes के लिए simmer पर आप उसको cook कीचे. और फिर gas बन कर देना. A delicious chicken malay tic का biryani is ready now. इस एड़ पर अब जरूर बनाएगा, सबको बहुत पसनाएंगी. बिर्यानी के साथ हम बुंदी का रायता सर्फ करेंगे. बुंदी का salad बनाएँगे, जिसके लिए एक बाउल में half cup salty बुंदी, नमकीन बुंदी लीजे. इसमें हम half cup दही, curd डालेंगे. अच्छे से एक बार mix करके लीजे, दही को बुंदी के अंदर. mix होने के बाद हम इसमें डालेंगे, one fourth cup water, पानी, one eighth teaspoon salt डाले, साथ में one tablespoon sugar, शकर, one eighth teaspoon red chili powder, लाल मिच पाउडर, one fourth teaspoon cumin powder, जीरा पाउडर. अगर आपको थोड़ा और spicy चाहिए, तो आप एक green chili chop करके डाल सकते हैं, अच्छे से सारे ingredients mix करके लीजे, बस थोड़ी देर में बुंदी soft और fluffy हो जाएंगी, नरम हो और फूलेंगी. टेस्टी बुंदी राइटा is ready now. गर्मा गर्म सर्फ कीजिए, मलाई चिकन तिका ब्रियानी, बुंदी राइटा और साले की साथ. सबसे पहले हमारे वीडियो देखने के लिए, बेल आइकान पर प्लिक कीजिए. अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे आप लाइक कीजिए, शेर कीजिए अपने फैमिली एंद फ्रेंज की साथ. और प्लीज दू सब्सक्राब माय चैनल, थेंक यू! दिलिचाट!